हेई गाइस वेल्गम टु मैं चानल और आज हम सीखेंगे किटकेट पज बनाना इसके लिए पहले हमें कंडेंस्ट मिल्क चाहिए तो हम 200 ml जितना कंडेंस्ट मिल्क यूज करें तो मैंने तिन यूज किया है वह 400 ml जितना है तो मैं इसका आदा टिन इसमें खाली कर दूंगे अब इसमें वाइट चॉकलेट कंपाउंड करेंगे अब कोई भी वाइट चॉकलेट बे आड कर सकतों जैसे मिल्क की बार आता है तो मैं इसमें 200 ग्राम से इतना आड करने वाली हूँ तो मैंने आदा पकेट यूज किया है और इसके पीसेस कर दिये और वह पीसेस को हम इस लागा पिसको फेल राहने है अचितर करते हैं अभी आजिए तक अधिशे कहो गया है अग हूआ है अधिक कंसिस्थेंसी सहा लग रहे है अभ इसमआ अद गड़ें कारें के तो इसके ईसे अभी पीसेस काट देजैं और फिर इसको कुछ चोटे पीसेस कर ये इसी ज़िश् 3-4 बार इतना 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 अब हम एक रेक्टांगुलर कंटेनर लेंगे मैंने रेक्टांगुलर टेफिन लिया और इस पर अलुमिनियूम फॉयल लगा दिया है इस तरका बटर पेपर ना पार्चमेंट पेपर भी यूज़ कर सकते हो फिर ऐसे किटकैट की एक लाइल लगा दिया है और इसके उपूर अब चाहिए है अब अब एक बार और इसको थोड़ा सो गुमा देंगे कि एवनली श्प्रेड हो जाए अब यह रेडी है इसको मिनिमुम थीन गृंटे तक फ्रिज में रख देना है वस तीन गृंटे होगा और रेडि है इसमें बीच में से कुट कर देता है और फिर इसक करके और और यह से कुट कर देता है इसमें से मैंने च्छे केट कर फर पीशेश्ट रेडि किया है आप चाहे तो और भी पेडार कर और थोटे पीसे बना सकतो है बसी किट कैट की लायर और ओपर वाइच चोपलेट की लायर के साथ इंजोई